ओम शांति। आज आपका पैंसठवें दिन का वरदान, ऐसा वरदान जिसमें परमात्मा हमें एक विधि सिखाते हैं कि हम किस तरीके से बाबा की सदा याद में रहें, चाहे आप उनको गॉड फादर कहें, चाहे अल्लाह कहें, चाहे जिहोवा कहें, चाहे शिवा कहें, चाहे ऊर्जा कहें, चाहे एनर्जी कहें, लेकिन उनकी सदा याद में रहने के लिए मुझ आत्मा, हम आत्माओं को कुछ विधियाँ बताई परमात्मा ने। चलो देखें कि वो विधियाँ कौन सी हैं और उन विधियों में रहने से कैसे हमारे जो विकर्म हैं, पिछले जन्मों के ही नहीं, इस जन्म के जो हमें याद हैं विकर्म, वो कैसे नाश होते जाते हैं और हम कैसे आत्माएँ हल्की होती जाती हैं। तो हल्का होने का एक ही तरीका है, सदा ही परमात्मा की याद में रहना। चलो देखें, तो आज बाबा कहते हैं, सहयोग द्वारा, सहयोग द्वारा किसी को भी हम सहयोग जब करते हैं तो उसके साथ हमारा स्नेह होता है और स्नेह से ही हमारी ऑटोमेटिकली याद उनसे जुड़ जाती है। हमें चिंता तो दुनियावी तरीकों से होती है लोगों की, लेकिन यहाँ पे परमात्मा के अनुसार हमें चिंता नहीं होती है। परमात्मा की कौन चिंता करेगा? परमात्मा का जो कार्य है कि नर्क को स्वर्ग बनाना, पतित आत्माओं को पावन बनाना, दुखी आत्माओं को सुखी बनाना और अशांत आत्माओं को शांति प्रदान करना, इस चीज़ की जो शुद्ध चिंतन, चिंता नहीं, चिंतन है, उसके द्वारा ही हम परमपिता परमात्मा से सदा योग, मतलब सदा उनकी याद में रह पाते हैं। और याद कहें, मेडिटेशन कहें, योग कहें, बात एक ही है। याद करने से, परमात्मा से जुड़ने से हमारे पाप कटते जाते हैं, हमारे अंदर वो ऊर्जा, एनर्जी आती जाती जो हमने पाप करते करते खोई थी। तो बाबा कहते हैं, सहयोग द्वारा स्वयं को सहज योगी, इजी योगी, इजी मेडिटेटर, इजी याद में बैठना बनाने वाले निरंतर योगी भव, कंटिन्यूस मेडिटेशन। संगम युग पर कौन सा युग चल रहा है? लोगों के अनुसार, इंसान के अनुसार वो समझते हैं कल युग चल रहा है, लेकिन परमात्मा कहते हैं मेरे आने के बाद भी ये युग परिवर्तन होता है, इसको कहते हैं संगम युग, आत्मा का परमात्मा से मिलन का युग। संगम युग पर बाप का सहयोगी बन, यही समय है कि हम परमात्मा के सहयोगी बन जाएं। वो जो ऊंचे कार्य के लिए आए हैं, जो भी बताया, उसमें हम अपना हाथ बटाएं। बन जाना यही सहज योगी बनने की विधि है। अब वो विधियां क्या हैं? जिनका हर संकल्प, आप सोच में भी हो कि कैसे करूं कि सारी आत्मा को परमात्मा का ज्ञान मिले, क्या करूं कि सारी आत्मा को शांति महसूस हो, क्या करूं कि आत्माएं दुख से सुख में परिवर्तन कर लें अपना जीवन।
शब्द, आपके जो बोल हों वो भी कैसे हों, लोगों को मीठे सुनाई दें जो परमात्मा ने सिखाए हुए हैं। और कर्म, कर्म भी ऐसे हों जिससे किसी को दुख ना मिले लेकिन सिर्फ सुख महसूस हो। और कर्म बाप की व अपने राज्य की स्थापना के कर्तव्य में सहयोगी रहने का है। तो संकल्प, शब्द और कर्म बाप की व अपने राज्य की, राज्य कौन सा राज्य है, जैसे हमने कल बात करी, सत्य का राज्य जिसमें कि सिर्फ पवित्र आत्माएं, अच्छा कर्म करने वाली आत्माएं ही जा सकती हैं, जिनके अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार की जो एक छोटी सी भी, थोड़ी सी भी वृत्ति ना हो उनके अंदर, वो वृत्ति ना हो, वो एटीट्यूड ना हो, थोड़ी सी भी लकीर ना हो, वैसी आत्माएं सत्युग त्रेता स्वर्ग में जा पाएंगी। तो वैसा राज्य की स्थापना के कर्तव्य में सहयोगी रहने का है, है ना। बाबा जो करने आए हैं, परमात्मा नर्क को स्वर्ग में परिवर्तन करने आए हैं, उसके लिए आत्मा को तैयार करना पड़ेगा पहले, तो उसके कर्तव्य में हम भी क्या रहें, सहयोगी रहें। उसको ज्ञानी योगी तू आत्मा निरंतर सच्चा सेवाधारी कहा जाता है, जो कि संकल्प, बोल और कर्म से कैसे रहते हैं, बाबा के अनुसार चलते हैं और बाबा के सहयोगी बनते हैं। उनको ज्ञानी योगी तू आत्मा निरंतर सच्चा सेवाधारी कहा जाता है। निरंतर, मन से नहीं तो तन से करो सेवा, है ना। मन से नहीं कर सकते, किसी को आप ज्ञान से नहीं बता सकते, ज्ञान नहीं बता सकते, तो आप तन से सेवा करें। तन से नहीं तो धन से करें सेवा। अगर तन आपका ठीक नहीं है तो आप धन से सेवा करें। धन से भी नहीं तो जिसमें सहयोगी बन सकते हो, धन से भी नहीं कर सकते तो जिस प्रकार से भी आप सहयोगी बन सकते हो, आप मेडिटेशन करके कर सकते हो, उसमें सहयोगी बनो, तो यह भी योग है, क्योंकि आपने याद तो किया ना कि परमात्मा का ये उच्च कार्य चलता रहे, बढ़ता रहे आगे, तो उससे आपको ऑटोमेटिकली कौन याद आया? बाबा याद आया, परमात्मा याद आया, गॉड फादर याद आया, अल्लाह याद आया। जब हो ही बाप के, तो बाप और आप, अगर मैं बाप का बन गया, परमात्मा का बन गया, उनके अनुसार सोचना, बोलना, करना मेरा हो रहा है परिवर्तन, तो बाप और आप तीसरा कोई ना हो, मतलब तीसरा किसी की बात माननी ही नहीं है जो कि आपको गलत रास्ते पे ले जाए, गलत संगत में आपको लेके जाए, उल्टा सोच बताए आपको, भगवान से दूर कर दे, उसकी बात माननी ही नहीं, तीसरा है ही नहीं कोई जिससे आपका लगाव हो। इससे निरंतर योगी बन जाएंगे। तो ये विधियां बताई हैं जिससे हम निरंतर योगी बन सकते हैं। एक बार फिर से इसको सुनिएगा और समझिएगा, और आकर ब्रह्मा कुमारी इसमें हम योग कैसे करते हैं, मतलब याद में कैसे बैठते हैं, मेडिटेट कैसे करते हैं गॉड फादर के ऊपर, अपने पिछले जन्मों के पापों को कैसे भस्म करते हैं, उसका ज्ञान आकर लीजिएगा आप। इसके साथ ओम शांति।